डियर स्टूडेंट्स, आज हमारे पास Exercise 1.4 का सेकंड वाला क्वेश्चन है और थर्ड वाला क्वेश्चन है। आज हम ये दोनों क्वेश्चंस को करेंगे। प्रीवियस वीडियो में हम लोगों ने इसका फर्स्ट क्वेश्चन किया था, आज हम इसका सेकंड क्वेश्चन करेंगे। क्वेश्चन है इसका, if A A matrix की वैल्यू हमें गिवन की हुई है, बी बी मैट्रिक्स की वैल्यू गिवन की हुई है, then find one ए और बी का प्रोडक्ट। ए और बी जो है मैट्रिक्स, इनका प्रोडक्ट फाइंड करना है। सेकंड क्वेश्चन है बी एंड ए, इन दोनों का प्रोडक्ट फाइंड करना है। If possible, अगर इनका जो है प्रोडक्ट पॉसिबल है तो इनको हम लोगों ने फाइंड आउट करना है। तो चलें फर्स्ट क्वेश्चन जो है इसको हम लोग करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन क्या था, ए और बी, ए और बी का प्रोडक्ट हम लोगों ने फाइंड आउट करना है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग देखते हैं कि प्रोडक्ट करने के लिए ये दोनों जो ए मैट्रिक्स की वैल्यू पुट की और बी की पुट की, इन दोनों को पहले हम लोगों ने कंफर्म करना है कि ये मल्टीप्लिकेशन इनकी हो सकती है या नहीं हो सकती। तो मल्टीप्लिकेशन करने का हमारे पास रूल क्या होता था, प्रीवियस लेक्चर में हम लोगों ने बड़ी फुल डिटेल के साथ डिस्कस किया है। चलें इधर भी हम लोग थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। ये इसकी जो फर्स्ट मैट्रिक्स होता है इसकी हम लोग कॉलम्स जो हैं, नंबर ऑफ कॉलम्स उसको काउंट करते हैं और सेकंड मैट्रिक्स की नंबर ऑफ रोज़ को काउंट करते हैं। अगर ये दोनों जो हैं, ये फर्स्ट मैट्रिक्स की नंबर ऑफ कॉलम्स जो हैं ये इक्वल हों सेकंड मैट्रिक्स की नंबर ऑफ रोज़ के, तो then हम ऐसे मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई करते हैं। तो ये इस मैट्रिक्स में नंबर ऑफ कॉलम्स कितने हैं, फर्स्ट के वन एंड टू, टू कॉलम्स हैं और सेकंड मैट्रिक्स की रो कितनी है, वन एंड टू, तो ये दोनों इक्वल हैं। It's mean के ऐसे मैट्रिक्स को हम लोग मल्टीप्लाई कर सकते हैं। तो अब मल्टीप्लाई करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, ये फर्स्ट जो रो है इसको हम लोग मल्टीप्लाई करते हैं सेकंड मैट्रिक्स के फर्स्ट कॉलम के साथ। अब ये देखें इसकी फर्स्ट एंट्री थ्री है ना फर्स्ट रो की, तो इसकी भी हम लोगों ने फर्स्ट एंट्री लेनी है द सेकंड मैट्रिक्स की फर्स्ट जो है कॉलम इसकी। तो अब ये इसकी एंट्री थ्री है और इसकी सिक्स है, तो इन दोनों को हम लोगों ने मल्टीप्लाई करना है और दरमियान में हम लोगों ने प्लस करना है इनको, और इसकी सेकंड एंट्री और इसकी भी हम लोगों ने सेकंड एंट्री लेनी है, तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करना है। Then हम लोगों ने सेकंड रो लेनी है और ये फर्स्ट कॉलम इसका लेना है, इसको मल्टीप्लाई हम लोगों ने करना है। मल्टीप्लाई करने के लिए ये थ्री को सिक्स से मल्टीप्लाई किया, प्लस फिर जीरो को फाइव से मल्टीप्लाई किया, ये मैट्रिक्स आ गया। अब सेकंड रो है तो सेकंड रो को इस कॉलम के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस वन को सिक्स के साथ मल्टीप्लाई किया, फिर टू को हम लोगों ने फाइव के साथ मल्टीप्लाई किया और दरमियान में इन दोनों के हम लोगों ने प्लस करना है। अगर फर्स्ट एंट्री जो है उसको मल्टीप्लाई करने के बाद हम लोगों ने प्लस करना है सेकंड एंट्री को, तो अब थ्री को सिक्स से मल्टीप्लाई करें तो एटीन होता है, प्लस जीरो को जिस मर्जी डिजिट के साथ मल्टीप्लाई करें तो वो हमारे पास जीरो ही होता है। अब माइनस वन को सिक्स के साथ मल्टीप्लाई करें तो प्लस माइनस माइनस होता है, तो सिक्स वन ज़ार सिक्स होता है, तो ये माइनस सिक्स आ जाएगा, और टू फाइव ज़ार टेन होता है, तो ये हमारे पास टेन आ जाएगा। तो अब इनको मैं सिंपली हम लोगों ने ऐड और सब्ट्रैक्ट कर लेना। एटीन में जीरो प्लस करें तो ये एटीन ही होता है हमारे पास। अब ये इधर माइनस सिक्स है और प्लस टेन है, तो टेन में से सिक्स निकालें तो फोर होता है, तो ये हमारे पास इस मैट्रिक्स का आंसर आ गया। अब इसका सेकंड पार्ट है बी और ए, बी और ए का प्रोडक्ट हम लोगों ने फाइंड करना है, तो इसको भी हम लोग पहले चेक कर लेते हैं कि इसकी मल्टीप्लिकेशन पॉसिबल है, then इस मैट्रिक्स को हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे। अब इधर ये बी की वैल्यू पुट कर दी और ये ए की वैल्यू पुट कर दी, तो फर्स्ट मैट्रिक्स हमारे पास अब बी है, तो बी की कॉलम्स काउंट करने हैं और ए के रो रो काउंट करने हैं। तो इसका फर्स्ट कॉलम है और इसकी रोज कितनी है, वन एंड टू, तो it's mean कि ये दोनों इक्वल नहीं है, तो सो ऐसा मैट्रिक्स जो है ये हमारे पास मल्टीप्लिकेशन के लिए पॉसिबल नहीं है।
It's it's not possible, ये जो है ये पॉसिबल नहीं है because the first matrix the number of columns is not equal to the number of rows of the second matrix. कि फर्स्ट मैट्रिक्स जो की जो नंबर ऑफ कॉलम्स हैं वो नॉट इक्वल हैं सेकंड मैट्रिक्स की नंबर ऑफ रोज के। तो ये सेकंड पार्ट इसका है। अब नेक्स्ट हमारे पास Question no.3 है। इसमें हम लोगों ने फाइंड क्या करना है, हमें क्वेश्चंस गिवन किए हुए हैं, इस इनमें हम लोगों ने इनका प्रोडक्ट फाइंड करना है। तो अब ये जो हमें क्वेश्चन गिवन किए हुए हैं, ये जो आल के आल क्वेश्चंस हैं ये सारे जो हैं ये मल्टीप्लाई एक दूसरे के साथ हो सकते हैं, बिकॉज कि इसका जो फर्स्ट मैट्रिक्स है उसकी नंबर ऑफ कॉलम्स जो हैं वो इक्वल हैं सेकंड मैट्रिक्स की नंबर ऑफ रोज की। चलें इसका फर्स्ट पार्ट करते हैं। फर्स्ट पार्ट इसका, इसकी वन, वन को, सॉरी, टू कॉलम्स हैं और टू रोज हैं, तो ऐसे मैट्रिक्स जो हैं ये मल्टीप्लाई हो सकते हैं। तो अब इस मैट्रिक्स की रोज है इसको मल्टीप्लाई करना है हमने इस मैट्रिक्स की कॉलम के साथ। तो अब ये फर्स्ट एंट्री वन है, वन को मल्टीप्लाई फोर के साथ करना है, प्लस फिर हम लोगों ने करना है इसकी सेकंड एंट्री को इसकी सेकंड एंट्री के साथ। तो टू को ज़ीरो के साथ मल्टीप्लाई कर देंगे, तो फोर को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये फोर हो जाएगा, फिर ज़ीरो को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये ज़ीरो हो जाएगा, फिर फोर में ज़ीरो को प्लस प्लस करें तो ये हमारे पास प्लस फोर होता है। तो इसकी हमारे पास ये इसका आंसर आ गया। अब इसका सेकंड क्वेश्चन है। सेकंड क्वेश्चन में भी इसकी जो फर्स्ट रो है इसको मल्टीप्लाई करना है हम लोगों ने सेकंड इसकी फर्स्ट कॉलम के साथ। तो अब ये इसका फर्स्ट एंट्री जो है ये वन है, वन को फाइव के साथ मल्टीप्लाई करें, प्लस फिर इसकी सेकंड एंट्री जो है और इसकी भी हम लोगों ने सेकंड एंट्री लेनी है सेकंड मैट्रिक्स की, तो टू को मल्टीप्लाई माइनस फोर के साथ करना है, तो ये हमारे पास ये हो जाएगा। अब फाइव को मल्टीप्लाई वन के साथ करें तो ये हमारे पास फाइव होता है, टू को फोर से मल्टीप्लाई करें एट और इसके साथ माइनस है, प्लस माइनस माइनस, तो ये हमारे पास माइनस एट हो जाएगा। अब माइनस एट में से फाइव जो है इसको हम लोगों ने माइनस करना है, तो ये हमारे पास माइनस थ्री होता है। तो ये इस मैट्रिक्स का आंसर है हमारे पास। इनमें हम लोगों ने जस्ट इनका जो है प्रोडक्ट फाइंड करना है। अब थर्ड वाला क्वेश्चन है, थर्ड वाले में भी जो इसकी ये रो है इसको मल्टीप्लाई कर देना है इस मैट्रिक्स के कॉलम के साथ। तो थ्री जो है इसकी फर्स्ट एंट्री को मल्टीप्लाई इसकी फर्स्ट एंट्री के साथ करेंगे, थ्री को मल्टीप्लाई फोर के साथ करेंगे, प्लस फिर जीरो को मल्टीप्लाई करेंगे जीरो के साथ। तो अब इनको सिंपली मल्टीप्लाई कर लेंगे और फिर ऐड कर लेंगे। तो माइनस थ्री को जब फोर के साथ मल्टीप्लाई करें तो ये माइनस ट्वेल्व होता है और जीरो को जीरो से मल्टीप्लाई करें तो ये जीरो ही होता है। अब माइनस ट्वेल्व में जीरो ऐड करें तो ये हमारे पास माइनस ट्वेल्व ही होता है। ये इस मैट्रिक्स का आंसर आ गया हमारे पास। अब Question no.4 है इसका, इसकी भी रो जो है इसको मल्टीप्लाई करना है हम लोगों ने सेकंड मैट्रिक्स के कॉलम के साथ। तो ये सिक्स है, सिक्स को मल्टीप्लाई हम करेंगे फोर के साथ, तो सिक्स को फोर से मल्टीप्लाई किया प्लस फिर जीरो को मल्टीप्लाई किया इस जीरो के साथ, तो ये हमारे पास जीरो ही हो गया। अब इनको सिंपली मल्टीप्लाई और ऐड कर लेंगे। सिक्स को फोर से मल्टीप्लाई करें तो ट्वेंटी फोर होता है हमारे पास, जीरो को जीरो से मल्टीप्लाई करें तो ये जीरो ही होता है। अब ट्वेंटी फोर में जीरो को ऐड करें तो ये हमारे पास ट्वेंटी फोर ही इसका आंसर आ जाएगा। अब नेक्स्ट हमारे पास Question no.5 है, इसका लास्ट क्वेश्चन है। इसमें जो है हमारे पास नंबर ऑफ कॉलम्स जो है वन एंड टू कॉलम्स गिवन किए हुए हैं और सेकंड मैट्रिक्स की रो कितनी है one and two, two row को जो है ये हमें गिवन की हुई है।
तो अब हम क्या करेंगे, इस मैट्रिक्स की फर्स्ट रो जो है इसको इस पहले इस मैट्रिक्स की फर्स्ट कॉलम के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, फिर इस मैट्रिक्स की फर्स्ट रो को इस मैट्रिक्स के सेकंड कॉलम के साथ मल्टीप्लाई करेंगे। चलें अब करके देखते हैं कैसे आएगा। पहले इसकी फर्स्ट रो लेंगे और इसका फर्स्ट कॉलम लेंगे, वन को मल्टीप्लाई करेंगे फोर के साथ, तो वन मल्टीप्लाई फोर प्लस फिर इसकी सेकंड एंट्री को इसकी सेकंड एंट्री के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, तो टू को मल्टीप्लाई कर दिया जीरो के साथ। अब इसकी हम लोगों ने फर्स्ट रो ही लेनी है और इसकी सेकंड कॉलम लेना है, तो इसको हम लोगों ने इधर लिखना है। फिर वन को मल्टीप्लाई करेंगे फाइव के साथ प्लस फिर टू को मल्टीप्लाई करेंगे फोर के साथ, इस इस एंट्री के साथ इस टू को इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो ये two multiply by minus four हो जाएगा हमारे पास। तो अब इसको हम लोग जो है इसकी सेकंड रो ले लेंगे। अब इस मैट्रिक्स की हम लोगों ने सेकंड रो लेनी है और इसका फर्स्ट कॉलम लेना है, तो इसकी जब फर्स्ट सेकंड रो लेंगे माइनस थ्री को मल्टीप्लाई फोर के साथ करेंगे तो हमारे पास ये मैट्रिक्स आ जाएगा। अब जीरो को मल्टीप्लाई इस जीरो के साथ करेंगे तो ये हमारे पास ये आ जाएगा। अब ये सेकंड इसकी सेकंड रो लेनी है और इसका सेकंड कॉलम लेना है हम लोगों ने, तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा, थ्री को मल्टीप्लाई फाइव के साथ करेंगे तो three multiply by five plus फिर ये जीरो को मल्टीप्लाई करेंगे इस एंट्री के साथ तो ये जीरो मल्टीप्लाई बाय फोर आ जाएगा। अब इसकी हम लोगों ने थर्ड रो रो लेनी है और इस मैट्रिक्स की फर्स्ट कॉलम लेना है, तो सिक्स को जब फोर के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास ये आ जाएगा प्लस फिर इसकी सेकंड एंट्री और इसकी भी सेकंड एंट्री, तो माइनस वन को मल्टीप्लाई जीरो के साथ करेंगे तो ये आ जाएगा। अब हम लोगों ने इसकी जो है थर्ड रो लेनी है और इसका सेकंड कॉलम लेना है, तो फिर सिक्स को मल्टीप्लाई हम पहले फाइव के साथ करेंगे। ये देखें इसकी भी थर्ड रो की फर्स्ट एंट्री जो है ये इस, इसको इधर से हम लोगों ने ये लेनी है और इधर से सेकंड मैट्रिक्स की जो है फर्स्ट एंट्री लेनी है हम लोगों ने। सिक्स को मल्टीप्लाई फोर के फाइव के साथ किया तो ये आ गया। अब इस थर्ड रो जो है इसकी सेकंड एंट्री लेनी है और इस मैट्रिक्स की भी जो है इस कॉलम जो है सेकंड इसकी भी हम लोगों ने सेकंड एंट्री लेनी है, तो ये माइनस वन और फोर हो जाएगा। तो अब इन मैट्रिक्स को हम लोगों ने सिंपली मल्टीप्लाई और ऐड कर लेना। तो अब फोर में वन को फोर से मल्टीप्लाई करें फोर और टू को जीरो से मल्टीप्लाई करें जीरो, तो फोर में जीरो प्लस कर देंगे। अब इधर से फाइव वन ज़ार फाइव, अब ये इधर से माइनस फोर को मल्टीप्लाई टू से करें तो प्लस माइनस माइनस एट होता है, इधर हमारे पास माइनस एट आ जाएगा। अब ये माइनस थ्री को फोर से मल्टीप्लाई करें तो माइनस ट्वेल्व प्लस जीरो को मल्टीप्लाई करें तो जीरो आ जाएगा इधर। अब थ्री को मल्टीप्लाई फाइव से करें तो fifteen minus fifteen plus minus minus, अब जीरो को फोर से मल्टीप्लाई करें तो ये हमारे पास जीरो ही होता है। अब सिक्स को मल्टीप्लाई फोर के साथ करें तो ट्वेंटी फोर, सिक्स फोर ज़ार ट्वेंटी फोर। अब जीरो माइनस वन को जीरो से मल्टीप्लाई करें तो ये जीरो होता है हमारे पास। अब ये सिक्स को फाइव से मल्टीप्लाई करें तो सिक्स फाइव ज़ार thirty plus plus minus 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 plus तो फोर वन ज़ार फोर, तो ये फोर इसमें ऐड आ जाएगा। तो अब सिंपली इसको हम लोग ऐड और सब्ट्रैक्ट कर लेते हैं। फोर में जीरो ऐड करेंगे फोर हो जाएगा। अब माइनस एट है और ये प्लस फाइव है, तो माइनस एट में से फाइव निकालें तो ये हमारे पास माइनस थ्री होता है। अब माइनस ट्वेल्व में जीरो ऐड करें तो माइनस ट्वेल्व, फिर माइनस फिफ्टीन में जीरो ऐड करें तो माइनस फिफ्टीन, अब फोर्टीन में जीरो ऐड करें तो ये भी ट्वेंटी फोर, इधर माइनस सॉरी ट्वेंटी फोर है, ट्वेंटी फोर में जीरो ऐड करें तो ये हमारे पास ट्वेंटी फोर। अब थर्टी में फोर ऐड करें तो ये हमारे पास थर्टी फोर होता है। तो ये हमारे पास क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर आ गया।